गुल्टू सेटिंग, गुल्टू यारी, हाउस फुल है, नास हमारी, मस्ति करना काम हमारा, ये में है ये दुनिया सारी, हम किसी से कम नहीं, हम किसी से कम नहीं, गाड़ी किसी की धक्या खाए, कोई बनेगा लीडर, इतरा ना है काम किसी का, कोई बनेगा हीरो, पर पड़ने की बात जहां है, वहाँ है सारे जीरो, लेकिन अब ये मंत्र हमारा, हम चुनेंगे राह सही, हम किसी से कम नहीं, हम किसी से कम नहीं, रोज रोज अब जाके स्कूल समझ में आई अपनी भूल पढ़ लिक कर बन सकते हैं किस बगिया के हम भी भूल हम पिसी से कम नहीं हम पिसी से कम नहीं ये है जान सागर निवाद बड़े शहर के कोला हल से दूर शहर के छोर पर बसे शहर और गाउं की मिली जूली सब्विता में अपने आपको रंगे हुए सिटी गाउं नाम के गाउं में बने फार्म हाउसों में से एक और ये हैं इस पार्म हाउस के मालिक श्री ग्यान सागर जी इनी का सपना उपर उल्टा लटक रहा है उद्योग नगरी में धाग जमाने के बाद अब इनका एक ही लक्ष है यहां अपने फार्म हाउस में चल रहे राष्ट्रिय साक्षरता मिशन के इस कंटिनियूंग एजुकेशन सेंटर यानी CEC के माध्यम से इस इलाके के अनपड़ और कम पढ़े लेके लोगों को शिक्षा का महत्सु समझाना और उन्हें शिक्षित करना और साथ में हैं इस CEC के प्रेरक श्री राम लोचन पून रूप से गांधीवादी और अपने काम के प्रती निष्ठावान आज यहां CEC में सफाई अभियान का आयोजन हो रहा है देखिए राम लोचन जी बोड भी इन्होंने उल्टा टांगा हुआ है यह तो हाल है इन लोगों का उल्टे सीधे का भी कोई फर्क समझ में नहीं आता अब ही तो कहता हूं आपके इस केंदर की जरूद सबसे ज़्यादा इन्हीं लोगों को तो है ओए मूरको बोड उल्टा है सीधा करो ज्यांसागर जी आपने इस केंदर को चला कर बहुत अच्छा काम किया है अब तो सभीयद भी ठीक नहीं रहती ना जाने कभी शवर के पास से बुलावा आजाए अब तो बस इन अनपढ़ लोगों में जो पढ़ लिखकर सबसे ज्यादा काबिल होगा उसे ही मैं अपना सब कुछ स्वाप कर निश्यंत हो जाना चाहता हूं बस अब यही एक इच्छा रहे गई है और ज्यान सागर जी की इसी इच्छा में सिती गाओं के अधिकतर लोगों का लक्ष भी छुपा है क्या पता ज्यान सागर जी को कब किसमें वह योग का नजर आ जाएगा यह ड्राइवर की वर्दी में संत्राम है कभी मुंबई में टैक्सी चलाया करता था अब पडोस में रहने वाले आनंद परवार की गाड़ी चलाता है वैसे उनके घर का बाकी सारा काम भी यही देखता है पढ़ना लिखना आता नहीं है और इसलिए हमेशा हिसाब में गरवड़ी होती है और तब उसका एक मात्र सहरा होता है उसके मालिक का 11 वर्ष ये पुत्र जोजो जोजो को अपनी चुटियां C.E.C. में बिताना जादा पसंद है अब जैसा नेता ही देश को प्रगपी के रास्ते पर आगे ले जा सकता है घर घर में बिजली होगी तक पीड़े के लिए पानी होगा सब के लिए काम होगा हम आपकी आवाज संसत तक ले जाएंगे आज तो धकन गुरु संसत को हिला कर ही मानेंगे आप पूछे तो यह कहेंगे जाएए प्रधानमंत्री जी से पूछ लीजे वैसे वास्ता में प्रधानमंत्री तो क्या किसी संत्री का नंबर भी नहीं मिलेगा इनकी टेलिकोन डाइडी में अनपन है और इलेक्शन कभी कोई लड़ा नहीं हाला कि आप सिटी गाउं के किसी भी बच्च सिरब भाशन देने से वोट नहीं मिलेंगे वोट चाहिए तो जा करके अपने साथियों का सफाई अवियान में हाथ बटाओ जितना ज्यादा कचणा उठाओंगे उतने ज्यादा वोट मिलेंगे जाओ तारी नींद खराब सब्सक्राइब लिए नोटन भाइया आपकी बा अरे इनसे तो आपको मिलवाया ही नहीं यह हैं लोटन महाशे एक मात्र यही तो हैं जो हमेशा यहां सीजी में नजर आते हैं घलत मत समझिए यह यहां पढ़ने नहीं आते हैं यह तो यहां का पर्मनेंट हिस्सा हैं जैसे यहां के पेर पौदे या कुर्थी मेर इधर मंत्री जी का फोन आया था है कि मंदल का विस्पार करना है हमारी जाय मांग रहे ते कि इस बार को रहे हैं तो हमें मंत्री पर सुवकार करना ही पड़ेगा वो देखो तुम्हारे डेर्सारे मोट पढ़ें जाओ जल्दी आके उनको बढ़नों और हां और एसे में लोग अच्छा लोटन भाईया हम चलते हैं ऐसे लेता एक दिन सारे देश की सफाई कर देंगा तो पट्टा मेरां यह पिंकी है यहीं पास में मिस्स बैनर जी के फार्म हाउस की देख रेक करती है वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में मेट सर्वेंट है पढ़ाई का शॉक इसे इवन का भी एक लक्ष है सजना सवरना और अपने आसपास मडराते भावनों को बेवकूब बनाना पिंकी के बहुत सारे आशिक तो इसी के चक्तर में सी इसी पढ़ने भी आते हैं और इनसे मिलिए यह हैं पिंकी के आशिक नंबर वन मिस्टर बॉलिवॉड यानी शीमान ह लगता है आज हाथी मेरे साथी फिल्म देखकर आ रहा है यह फिल्मों से ही ऑक्सीजन मिलती है ऐसे वैसे तो अनपड़ है लेकिन अपने फिल्मी घ्यान से हर समस्या का हल ढूंता है कि अधिया तो अधिया चुना आप तक किसी तरह से सपोर्ट बनाई रखिये गारे अधिया हम्याद सुबह से सफाई में लगे अगि बजाए हाथ बटाने को पूरा भेला है तो में निचो उदर बैटा बैटा हूल देता रहे या कुछ काम भी करेगा और यह क्या तुझे क्या चुडिया गर में बंदर की विकेंसी में लिये क्या नहीं यार मैंने भी बिल्कुल ठान लिया है सन्नी भाईया की तरह बॉडी बनाऊंगा फिर देखना गदर फिल्म की हिरोईन की तरह पिंकी भी सरहत पार से मेरे पास भागी चलिया आएगी हर्या तुझे कीरे पड़े मेरी कमर तोड़ दी मेरी नई ड्रेस खराब कर दी अपनी सुबह से सपाई कर करके खलास हो जा रहा और तुए अपनी सन पट्टी से बाज नहीं या रहा है एक तो केले के छिल के फ्यांके गंदगी फ्यारा रहा है उपडसे संदर सी नाजुक टोड़े इस संद्राम थुकर में पिंकी को मेरे खिलाफ मत बढ़गा मैं छिलके यहां फेकूं या कही और तो यह जाता है यह जमीन प्राप की है यह बाप की निया बोल देता हूं मुझस्के पंगा मतले मसल मसल के रख दूगा ढ़ा सल्मान भाई भी अपने को मानता है समझा प्लाइज़े का सलीम खुटा समझाए क्या अब उन्हें भी गाव में गुरु सीता राम क्या आज आज देखें जरा इसमें कितना है दम आया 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 तुम लेड़ेंगी तो वह इस लगना विकार है इतना काम पड़ा है यह सब सफाई कौन करेगा वहां कभी हो गया अभी से कहा चिक्वाना है? अभी ऐसे करते हैं इसको यहीं गठा कर लेते हैं एक साथ चिक्वाते हैं ठीक है ओ, बहुत देर होगी, सोचा था दस मिनिट आपके हाल चाल ले आउगी कल से आपसे मिलना ही नहीं हुआ, पूरे धाई धाई हो गया प्रमोशन की जो बात चल रहे है, अच है वैसे पिछली बार भी ओने वाला था उनका प्रमोशन परगो जो शर्मा जी है ना तगड़ा सोर्स लगवा लिया रहा हो, उनका हो गया और यह रह गया तक नहीं हम श्रमा जी के बास कर रही है न Duty के बारे में आपने वा था कि वह अपने से बड़े उमरे लड़की के साथ हाल यह तो वह सार्दा था यह है श्रीमति आनन्द अपने आप में एक चलता फिरता 24 घंटे का न्यूस चैनल वगल के फार्म हाउज में रहती हैं इनके बेटे जो जो और ड्राइवर संत्राम से तो आप पहले ही मिल चुके हैं समय गुजारने के लिए शिमती पाटंकर के पास अक्सर गबाजी के लिए आ जाती है वैसे CEC के कार कलापों में भी काफी दिल्चस्पी रखती हैं यह अब हम सारा कुड़ा यहीं कठा कर रहें बाद में एक साथ पिकवा देंगे अरे साथ के साथ ही अगर कुड़ा पिकवादी आ जाता तो अच्छा था ना अब एक साथ कुड़ा पिकवादी होंगे जो समय की बरबादी होगी उसका क्या आप तो समझते नहीं न अब एक दिन में इतना सारा कुड़ा तो साथ होने वाला है नहीं यह है Mr. and Mrs. Spartankar और लीजे हो गई इनके दिन की शुरुवात आप सोचते होंगे जो लोग इतना लड़ते हैं वो साह कैसे रह लेते हैं पर इसी को तो कहते हैं श्रीमान श्रीमती का अनुखा प्यार जो दुनिया के बड़े बड़े ज्यानी भी नहीं समझ सके पॉस से रिटायमेंट के बाद अब लोगों के बीच ये शिक्षा के प्रचार को ही अपना एक मात्र लक्ष मानते हैं और इनका यही लक्ष इन्हें सी इसी ले आया है अच्छा अब जो इकटा हो गया ना उसे तो फिक्वाई देते हैं अच्छा रहेगा एक साथ कुड़ा पिक्वाने से टाइम भी बचेगा और काम जल्दी हो जाएगा अच्छा एक बात तो आप अब तक समझी गए होंगे Mr. and Mrs. Patankar कभी भी किसी विशे पर सहमत नहीं होते हैं अच्छा अब मैं चलती हो जो जो के खाने का टाइम भी हो गया अच्छा मिस्स पातंकर अच्छा मिस्टर पातंकर मैं चलती हो गया अरे खाना मैं तो सफाई अभियान के चक्कर में भूले गए थी कि आज हमें आपके दीदी के यहां पाट पर भी जाना है और हाँ आज हमारा खाना भी तो वहीं पर है ना वो तो सब ठीक है लेकिन पहले ही यहां इतना क्राम पड़ा है आपको क्या सुनना तो मुझे पढ़ता है न चलिए जल्दी से चलते हैं चलते हैं चलते हैं अज़े तुम लोगों के भरोसे तो यह सफाई अभियान पूरे एक साल में खतमनी होगा यह देखो मैं क्या लाई हूं क्या प्राबलम है अब इसे चलाने का तरीका इस किताब में लिखा है और अब पढ़ना तो मुझे आता नहीं है भाई हमारे गोते चिता क्या पिंकी हम है तो क्या दो है देखो मेरा चलवा अभी दो मिर्ट में चला की दिखाता हूं हुआ हुए प्रप्ते मों तेर से कभी कोई काम ठीक भी हुआ थेक भी हुआ है मेरी सारी चुनि घराब कर दी पहले ही जाता यहीं है सारी प्रोबलम भायो और बहनो आपस में ललाई झगरा छोड़कर हमें देश के हिंग्य बारी में सोचना चाहिए और देश का हिं सफाई है सपाई होगी तो गंदगी नहीं बचेगी और लोग स्वस्थ रहेंगे स्वस्थ लोगों से मच्बूत धेश बनता है तुम लोगों के चक्कर में अब अब क्या करें कवा चला था हंस की चाल भूल गया खुद अपनी चाल अब हो जाओ दुबारा भी शुरूब कि कि तेरे कहने पर मैंने सारा कचरा फेक दिया अब चलती है क्या नौ से बारा इसनी मौत आई है वे पुद्टू सिंग पे कचरा फेकने की हिम्मद किसने की तभी आपन सोच ले रहा था यह हर्या अख्खा कुड़ा इतनी जल्दी कैसे फैक करा आ गया कौने बेहर्या कि यह सफाही अव्यान चलना है ना मैं भी उसमें योगदान करता हूं इस हर्या को साफ करके जाने भी दीजिए पहलवां जी अब बेचारा बच्चा है यह आज फैसला वजाने तो अपने हर्या भी किसी से डरता है क्या अब बच्चा है तो सामने आ वहरत की पीछे क्या चुपता है पहलवान जी मुझे क्या फालतु जरुरी काम यादा आगया अभी चलता हूं हर्या ऐसा कौन से काम है जो फालतु होगर भी जडूरी है हम तुमारा वो काम कर देंगे यह फालतु जरुरी काम है ज़र देगा है अपन तो तेरी भलाई की बात कर रहे ला है अगर तू इस मोटू की धुलाई कर देगा ना तो पिंकी से तरी फूर्टु सैटिंग हो जा कितना है दम दिखाता हूं दम फेरो एक पिनाट अब क्या हुआ है मैंने इरादा बदल दिया पत्तु सेंग जा मैंने तेरी को छोड़ दिया वर्ना कहता फिरेगा कि हर्या ने अपने इलाके में मुझे पीचा मैंने इरादा नहीं बदला है हां आ जाना शाम को छे बजे यहीं तुम दोनों के बीच में फैसला हो जाएगा दंगल में क्यों हर्या तो ठीक है शाम को मिलते हैं और तुम सब आ जाना कम सक्शार आदमी तो चाहिए होंगे इसको सम्शाल ले जाने के लिए यह तुमने क्या किया हर्या जोष में आकर होश खोदिये कम से कम दो सो किलो का तो होगा अरे हरिया तु पागल हो गया है क्या ये तुझे कच्छा चुपादेगा आने दो शाम को इस गैंडे को मैं किसी से ड़ता हूँ अरे इसके जैसे दस पहलवान को मैं एक साथ धूल चटा सकता हूँ कि दो सो किलो का पहलवान तो माट डालेगा बजा अब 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 क्या करना है कि अब कि अब अब आने ने। हुआ है हमें तो लगता है कि हमें पुत्तु सिंग जी का खाड़े पर जाकर उनसे मावी मांग लेनी चाहिए ना बड़ा अप्मान जाए पर वचल ना जाए अब यह चुप कर जरा यह तो सोच जब सर साब और मैडम साब को पता लगेगा वो तेरा क्या हाल करेंगे असली मजा दत्ताव आएगा जब ज्यान सागर जी को पता चलेगा इस टाल के पैसो में बाल कॉनी में फिल्म देखने का मजा आएगा तोरी तो मैं संक्राम इस मुसी अच्छा यह इसे पीजा रूप जारिया मुझे इसकी बात पर विल्कुल भरोसा नहीं है पता नहीं क्या दे रहा है आप इंकी क्या पता ताकतवर फिल्म के बीच में शाहिद फिल्म का ट्रेलर दिखा दे ठीक है मत करो भरोसा अब उनको क्या यह तो आपन बुमबई से कराया था अपने लिए इसे रोज दूद में मिला कर पीने से ताकत आती है इंग्लिस में इसे हेल्थ टॉनिक कहते हैं हां हां हर्या संत्राम ठीक कह रहा है इस बॉटल को देख इस पे पुत्तु सिंह से भी मोटा पहलवान बना हुआ है कर देख भीड़ो दस बात की एक बात अब तुझे सिर्फ यह बचा सकता है अगर अपनी साइकल की बॉड़ी में अमभेश्टर की जन डाल लिया तो इसे पी जा यह संत्राम आज कोई अविश्कार करके ही मानेगा अगर इस देड़ पसली को उस गैंटे से लड़वाने के ले मजबूत बनाना ना तो इसे पीना है पड़ेगा यह पीना है तो पी टाइम खोटी मत कर अगर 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 मेरे अंदर तो अभी से इसका असर होने लगा माफ कर दीजे फिर ऐसी कलती नहीं करूगा अगर दालूगा कर दालूगा कर दालूगा जिना पर दालूगा ऑफ इस नतराम के बच्चे ये तुने इसको क्या पिला दिया ये ताकत की दवा है या सोने की अब सपना ही देखता रहेगा क्या सारा टाइम सोने में निकाल दिया है चले वो पुत्तु सिंग पहलवान खड़ा तेरी रहा देख रहा होगा लेकिन मैंने तो अभी उसका बेंट बजाया था फिर से कहां से आ गया आप कोई दी राएगा सब डर गया जो डर गया सब जो मर गया अज कि कुस्ति कैंसल कोई कुस्ति नहीं होगी मैंने अभी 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 यह शोका फिल्म के सारुखार की तरह इंसा का रास्ता थोड़ दिया है तो कहा रहा है आज तो सही सलामत वापस नहीं जाएगा लगता है तुम मार खाय भी ना मानेगा नहीं अच्छी कहा गया है लाते बूद बहुत बातों से नहीं मालते आप तेरी इच्छा पूरी करी देता है एक मिनेट बुजा मानूं था तुम अपना इरागा तुम मैने इसके साथ दे मानी की है अपू नहीं तुम लोग बंदाज हो कि कुछ की रहा है अगर कोई गरबढ की अगला नमबर तुम्हारा है अब तुने कोई गरबढ की ना तो मैडम मेम साब से तेरी शिकायत लगा दूगी तेरी गलियों में ना रखेंगे कदम आज के बाद तुसे मिलने को ना आएंगे सनम आज के बाद गवरा हुआ थरिया हमने संचार मंत्री से बात कर ली है और वो तुम्हें विकलान कोटे से एक टीस्यों भूत दिलवा देंगे अपने ठोगड़ा ठीक है ऐसा लगता जैसे भूत देख लिया हो ठककन गुरू अगर मैं मर गया तो मेरी मा से कहना कि जादा रोए नहीं और है अगर तू मरा नहीं बस तेरे हाथ पैर ही तूटे या तेरी आखे बाहर निकला आई या तेरी बोलने की ताकत चली गई तब किसको क्या कहना है यह भी बता दो कि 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 अस्ताद देखो यह हीरो के हाथ पैर है ज्यादा जोर मत लगा ना नहीं तुन निकल जाएंगे हाँ कि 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 कुछ कि कि वह जोर से मारा क्या नाटा कर रहा हिए जॉक्टर को लाओ क्या अध्जी को क्या वाया बहुत जोर से मारा क्या अध्यक्टर को लाओ क्या अध्यक्टर बुलाओ क्या डॉक्टर बुलाओ क्या अध्यक्टर बुल्वा अध्यक्टर बुल्वू अध्यक्टर बुल्वू जगड़ा तो मैडम खुट्टू सिंग ने शुरू किया था तुम तो संत्राम चुप रहो कुड़ा उसने अपने उपर खुट तो डालने लिया था आप क्यों नहीं कहते हैं इन से कुछ यह किस तरह का सफाई अभियान था जो अपने घर का कुड़ा उठाकर सड़क पे या आज-पास के घरों में पहेंका है अरे सफाई का मतलब यह होता है कि अपने घर के साथ साथ आज-पास की इसफाई भी करना और या इंटर्वल के बाद की पिक्चर बागी है गया उपने दीजिये आप महान है इतना बता दीजिए कि लि obsess लग beliefs साथ लगाया ना मैंने आपको हथ लगाया फिर ये महान काम आपने किया कैसे तो क्या मतलब आपने खालत नहीं किया और आई मैडम जी इन्होंे 2 मोड़ मुझे मारे और बगार मुझें मार क्ई真 आए मुझे चित कर अगर हर्या ने वह हेल्थ टॉनिक नहीं पिया होता तो उसमें इतनी ताकत कहां से आती हुँ तो आप थे सर्जुन के सार्थी जादूवी हेल्थ टॉनिक जिसे पीके सरपत पहलवान में दिनी ताकत आ गई कि मुझे यानि पुत्त उसिंग पहलवान बहरा दिया यह ले पुत्त से आशकर आज अपुनका मूट फिप्ट केर में है अपुनका यार तुझे हराकर चैंपियर बने लाए है यह क्या है जाए मुझे दिखाईये तो जैसे आटो रिक्षा में पैट्रोड के साथ टूटी ओल मिलाते ना वैसी से दो चम्मक दूद में मिला के पीने का फिर तू भी अप उनके हरिया जैसा हो जाएगा हां बिल्कुल ठीक ना जो भी इस हैल्ट टॉनिक को पीएगा वह बिल्कुल हरिया की तरह हो जाएगा बि कि यह हालत कैसे हो गए क्या मतलब यह कि हरिया की हालत खराब हुई क्योंकि यह हैल्ट टॉनिक खराब खास तोर पर दवाईयों के ओपर एक एकस्पारी डेट लिखी होती है या तो उसके डब्बे पर या उसकी शीशी पर जिस डेट के गुज़र जाने के बाद उसका इस इस हेल्ट टॉनिक की एकस्पारी डेट निकले तो महीनों बीच चुके शाब यह अपून सब क्या जाने अपून पढ़े या लिखेला किदर है इसी लिए तो कहती रहती हूं कि कुछ पढ़ाई लिखाई कर लो अभी भी देर नहीं हुई है इसी लिए तो कहते है जब जा है बढ़ा है बहए जाऊा सब पिछ पढ़ जाएंगे फिन इंगलेश शुर्दू जडर्मन सब कारते है हम प्रणा ऐँ है कि मैं कि नहीं कि जी मैं हुई है कि भी कि वए है